हाँ जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे तमाम भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित होगी UPTET LT grade, इसके अलावा और भी तमाम उत्तर प्रदेश की नई और पुरानी भर्तियों के बारे में, ADDA JUNIOR साथ ही अगर बात की जाए और भी नई भर्तियों को लेकर। लेकिन उससे पहले आप सभी कर दें वीडियो को लाइक, साथ में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक और सटीक जानकारियाँ सबसे पहले मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, लाइक और शेयर अवश्य कर देना। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अनअकैडमी लेकर आया टॉप बैचेस टॉप एजुकेटर्स के साथ। अगर आप एसएससी सीजीएल की प्रिपरेशन करें तो शिखर बैच को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। 19 जनवरी 2022 से सीजीएल साथ में सीएचएसएल की कंबाइंड प्रिपरेशन के लिए 19 जनवरी से शुरू हुआ है सफलता बैच। इसी के साथ सीएचएसएल को टारगेट करते हुए 19 तारीख से एक और नया बैच स्टार्ट हुआ है, एमसीपीओ स्टार्ट किया जाए, जो कि 19 जनवरी 2022 से देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा complete batch on general study, साथ ही एमटीएस के लिए भी स्पेशल बैच 19 जनवरी से शुरू हो रहा है। इसके साथ ही अगर आप स्टेनोग्राफर की प्रिपरेशन करें और साथ ही दिल्ली पुलिस की प्रिपरेशन करें तो इसके लिए भी बैच जो है 19 जनवरी 2022 से शुरू हो जाएगा। अनअकैडमी लेकर आया आइकॉनिक फीचर, जिसमें आप सभी पिक्चर को अपलोड करके अपने डाउट को यहाँ से पूछ सकते हैं बड़ी आसानी से। इसके अलावा आप सभी अपने फेवरेट एजुकेटर से रेज हैंड करके भी अपने जो डाउट है वो पूछ सकते हैं लाइव क्लास के अंदर, जिसका लिंक मैंने आप सभी को वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसके अलावा अनअकैडमी पे आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, आर गौतम टेन लगाकर आपको मिलेगा इंस्टेंट टेन परसेंट का डिस्काउंट। अभी लिंक पे क्लिक करें और परचेस करें, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर बात की जाए सबसे बड़ी अपडेट के बारे में जो कि आपके और सभी के लिए आवश्यक है, वो है कोरोना की। कोरोना को लेकर जैसा कि आप जानते हैं कि कई परीक्षाएं जो कि स्थगित कर दी गई हैं उत्तर प्रदेश के अंदर। अब तक लगातार एक के बाद एक परीक्षाएं कहीं ना कहीं स्थगित होती हुई दिखाई दे रही हैं और सबसे पीछे जो कारण बताया जा रहा है वो कहीं ना कहीं वो है कोरोना के संक्रमण। कोरोना का संक्रमण की अगर बात की जाए पहली वेव को लेकर, वो भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक देखने के लिए मिली थी, लेकिन उसके भी रिकॉर्ड यहाँ पर टूटते हुए दिखाई दे रहे हैं और रिकॉर्ड संख्या के अंदर रोज़ संक्रमितों में कहीं ना कहीं इजाफा देखा जा रहा है। उसी को लेकर अगर बात की जाए आज के बारे में, यहाँ पे भी आप सभी को समाचार पत्रों में देखने के लिए मिलेगा कि तीसरी लहर की अगर बात की जाए तो दो साल बाद संक्रमण की जो दर है वो बीस फीसदी के करीब दिखाई देती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे में अगर बात की जाए दो लाख अट्ठावन हज़ार नए मरीज भी देखने के लिए मिले हैं। साल 2020 में पहली लहर में इतनी ज़्यादा संक्रमण दर देखने के लिए मिली थी, लेकिन अब यहाँ पर थर्ड वेव के अंदर भी इस प्रकार के मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट को साफ नीति के रूप में कहा है कि बिना मर्जी के किसी के टीका लगा रहे हैं, उसी को लेकर यहाँ पर हल्फनामे के बारे में जानकारी देखने के लिए मिलती है। लेकिन अगर हम बात करें सोलह दिनों के अंदर बारह सौ पचपन तक के जो मामले बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लगातार बीस परसेंट की जो दर है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। एक दिन के अंदर रिकॉर्ड दो लाख साठ हज़ार के समथिंग संक्रमित देखने के लिए मिल रहे हैं। ऐसे में तमाम परीक्षाओं को स्थगित किया जा रहा है, तमाम परीक्षाओं को रद्द किया जा रहा है।
कल ही मैंने आप सभी को उत्तर प्रदेश के अंदर भी जानकारी दी थी। अगर हम बात करते हैं टोटल तेरह लाख के समथिंग जो सैंपल हैं वो एक दिन के अंदर देखने के लिए मिले हैं। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जितनी ज़्यादा जांच होगी उतने ज़्यादा आप सभी के सामने कोरोना के संक्रमित के केसेस भी देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोग जांच नहीं करवाते हैं और उसका खामियाजा कहीं ना कहीं निकट भविष्य के अंदर आसपास के लोगों को भी देखने के लिए मिलता है। तो ऐसे में इस बात में कोई दो राय नहीं है कि तीसरी लहर काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है और लगातार इसका जो प्रकोप है वो बढ़ता भी जा रहा है। लेकिन ऐसे में वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए यूपी टीईटी परीक्षा को लेकर, यहाँ से दो नए आदेश जारी किए गए जो कि मैं आप सभी को एक एक करके दिखाऊंगा। यूपी टीईटी परीक्षा के बारे में लगातार शासन की तरफ से आदेश दिए जा रहे हैं। कल भी आप सभी को बताया गया था कि यूपी टीईटी परीक्षा के बारे में शासन की तरफ से, मतलब कि मुख्यमंत्री की तरफ से ट्वीट करके जानकारी दी गई कि इस परीक्षा को 23 जनवरी को करवाया जाए। तो वहीं दूसरी तरफ बहुत सारे अभ्यर्थी चाहते हैं कि इस परीक्षा को न करवाया जाए, जो कि कोरोना के संक्रमण के चलते। उसी के क्रम में यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि टीईटी के लिए हर केंद्र पर बनेगी कोविड हेल्प डेस्क, जिसके मामले आप सभी के सामने नीचे लिखते हुए, मतलब जिसके बारे में आप सभी के सामने नीचे लिखा हुआ है, कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए 23 जनवरी को होने वाली यूपी टीईटी शिक्षक पात्रता परीक्षा प्रत्येक केंद्र पर कोविड हेल्प डेस्क बनाए जाने को लेकर तैयारियां कर ली गई हैं। अपर मुख्य सचिव अवनीश कुमार अवस्थी ने टीईटी के आयोजन के संबंध में सोमवार को सभी कमिश्नर, पुलिस आयुक्त और भी तमाम लोगों को यहाँ से दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। केंद्रों पर पर्याप्त संख्या के अंदर थर्मल स्कैनर और इसके अलावा ऑक्सीमीटर की व्यवस्था रखी जाएगी। प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर हैंड सैनिटाइजर भी देखने के लिए मिलेंगे। कुछ अतिरिक्त सर्जिकल मास्क भी आप सभी के सामने देखने के लिए मिलेंगे ताकि अभ्यर्थियों को उपलब्ध कराए जा सकें। अभ्यर्थियों से उचित दूरी पर बिठाया जाएगा, ऐसा भी कहना है। केंद्र पर एक मेडिकल टीम भी यहाँ पर तैनात रहेगी, जिससे किसी प्रकार की कोई भी यहाँ पर अगर आवश्यकता बढ़ती है तो उसको यहाँ से पूरा किया जाए। परीक्षा शुरू होने के पहले प्रश्न पत्र खुलवाए जाएंगे और परीक्षा होने के बाद ओएमआर उत्तर पत्रक बंद कर दिए जाएंगे। गौरतलब है कि 23 को अगर बात की जाए परीक्षा को लेकर 2532 केंद्रों पर आपको देखने के लिए मिलेगी और दूसरी पारी में जो परीक्षा होगी वो 1733 केंद्रों पर देखने के लिए मिलेगी। तो वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए दूसरे आदेश को लेकर, तो यहाँ पे जारी किया गया उत्तर प्रदेश शासन की ओर से सकुशल टीईटी अफसरों की जिम्मेदारी तय की गई है, जिसको लेकर जानकारी लिखी है कि प्रदेश के अंदर 23 जनवरी को होने वाली यूपी टीईटी परीक्षा को नकल विहीन कराए जाने और साथ ही शांतिपूर्ण तरीके से कराए जाने को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश यहाँ से जारी कर दिए गए हैं। इसमें अधिकारियों की जिम्मेदारी तय कर दी गई है कि सुबह की पाली टीईटी प्रथम जो प्राथमिक स्तर की परीक्षा देखने के लिए मिलेगी और साथ ही उच्च प्राथमिक की जो परीक्षा होगी उसके अंदर पेपर लीक होने जैसी मामले देखने के लिए न मिले, जिस जिसको लेकर यहाँ पे अगर बात की जाए अपर मुख्य सचिव के माध्यम से जो आदेश है वो जारी कर दिए गए हैं और ऐसे में तमाम अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए गए हैं कि वो इसके संबंध में पूरी तरीके से तैयारी कर लें। और साथ ही अगर बात करें जिनकी जो देख रेख होगी वो कहीं ना कहीं परीक्षा के संबंधित सारी तैयारियों को समझ लें और इसके अलावा अगर इसके बाद भी कोई कार्रवाई होती है या फिर इसके बाद भी अगर पेपर लीक और कहीं ना कहीं सॉल्वर पकड़े जाते हैं तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा इसके बारे में तो नहीं लिखा हुआ, क्योंकि पिछली बार भी ये सारे के सारे कार्य किए गए थे लेकिन एन मौके पर आकर पता चला कि पेपर आउट हो गया और पेपर आउट हो जाने की वजह से परीक्षा को रद्द करना पड़ा।
फिलहाल यहाँ पे आप सभी के सामने जो आदेश है वो जारी किए गए हैं, जिसको लेकर अपर मुख्य सचिव प्रत्येक परीक्षा केंद्र पर प्रश्न पत्र खोले जाने और साथ ही परीक्षा समाप्त हो जाने के बाद यहाँ पे जो वीडियो की रिकॉर्डिंग के निर्देश भी दिए गए हैं, जिससे कि आगामी समय के अंदर इसको रिकॉर्ड को संभाल कर रखा जाए। हालांकि आज तक ऐसा नहीं देखा गया है कि वीडियो रिकॉर्डिंग कभी सामने आई हो या फिर शासन ने कभी चेक भी की है या नहीं, इसकी जानकारी तो नहीं मिली, लेकिन यहाँ पर दावे और वादे देखने के लिए मिले हैं। तो वहीं दूसरी तरफ कोरोना के संक्रमण के अंदर इस परीक्षा को कैसे करवाया जाएगा, बस के अंदर, खाने की कैंटीन के अंदर, इसके अलावा आने जाने के समय किस प्रकार कोविड प्रोटोकॉल का पालन होगा, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन वही दूसरी तरफ अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश के अंदर चार नई भर्तियों के विज्ञापन को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर कई ऐसी अलग अलग भर्तियां थी जिनके विज्ञापन जारी होने थे, लेकिन कहीं ना कहीं चुनाव की तारीखें घोषित हो जाने की वजह से उन भर्तियों के विज्ञापन लटक चुके हैं। अब ऐसे में अगर बात की जाए चार से पाँच ऐसी नई भर्तियां हैं जिनके विज्ञापन आपको चुनाव के बाद देखने के लिए मिल सकते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि फ़िलहाल चुनावी आचार संहिता लगी हुई है और भी बहुत सारी परीक्षाएं लटकी हुई हैं। लेकिन ऐसे में अगर बात की जाए भर्तियों के बारे में और साथ ही एल टी ग्रेड की शिक्षक भर्ती को लेकर, अगर आपने रेगुलर वीडियोज़ देखे होंगे तो मैंने कई बार आप सभी को जानकारी दी थी कि नई एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती के अंदर लगभग चार से पाँच हज़ार पद पुरानी भर्ती के खाली हैं, तो वहीं दूसरी तरफ नई भर्ती की भी तैयारियां की जा रही थी। लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पास जो अधियाचन पहुंचा वो लगभग यहाँ पे बारह सौ पदों का देखने के लिए मिला नई एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती के बारे में। उसी को लेकर यहाँ पे भी आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि नई भर्तियों का जो इंतजार है बढ़ चुका है। कोरोना के प्रकोप के बावजूद उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2021 में व्यापक भर्तियां निकाली और हर भर्ती को समय तरीके से पूरा किया, समयबद्ध तरीके से। साथ ही अगर बात की जाए उसका जो अंतिम परिणाम है वो भी यहाँ से जारी किया गया। लेकिन इसमें काफ़ी ऐसी भर्तियां हैं जिनमें योग्य अभ्यर्थी न मिलने के कारण जो पद हैं वो खाली चले गए। ऐसे में प्रतियोगी छात्रों की तरफ से नई भर्ती निकाले जाने की मांग को लेकर यहाँ पे पूरी होती हुई दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि नई भर्तियों के लिए प्रतियोगी छात्रों को लंबा इंतजार करना पड़ेगा। इसके पीछे प्रमुख कारण है प्रदेश के अंदर चुनाव। ऐसे में अगर बात की जाती है एल टी ग्रेड 2018 की भर्ती को लेकर, तो इसमें लगभग तीन हज़ार दो सौ इकतालीस जो पद हैं वो दो पुरानी भर्ती के खाली रह गए थे, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को पहले से दी थी। अभी फ़िलहाल जो उनको अधियाचन मिले लगभग बारह सौ चवालीस पदों के हैं। हालांकि अगर यहाँ पर शिक्षा निदेशालय के माध्यम से दोबारा से अधियाचन मांगे जाए और भी तमाम पदों को जोड़ दिया जाए तो नई एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है लगभग आठ से नौ हज़ार पदों का हो सकता है। हाल ही में जब यूपीपीएससी से मुलाकात हुई थी तो उनसे जानकारी मांगी गई थी इस भर्ती को लेकर, तो यहाँ पे छात्रों की तरफ से मांग रखी गई कि शिक्षा निदेशालय को एक बार फिर से पत्र लिखें और दोबारा से पदों की संख्या की जांच की जाए और जब तक दोबारा से अधियाचन ना आ जाए उसके बाद नई एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो निकाला जाए। तो ऐसे में नई एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती को लेकर भी कहीं ना कहीं जो इंतजार बढ़ता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा अगर बात की जाए और भी तमाम भर्तियों को लेकर तो पीसीएस दो उन्नीस के अंदर लगभग नौ पद या उन्नीस पद यहाँ से खाली रह गए थे। पीसीएस 2020 के अंदर लगभग ग्यारह पद खाली रह गए थे, इसकी भी नई भर्ती का विज्ञापन जारी होना है। वहीं आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह की अगर बात की जाए तो फोर्टी थ्री पद यहाँ से खाली रह गए थे। सांख्यिकी अधिकारी की अगर बात की जाए तो पंद्रह पद खाली रह गए थे। जेई की अगर बात की जाए तो चार सौ अस्सी पद आपके सामने खाली रह गए थे। इसके अलावा और भी तमाम भर्तियां लिखी हुई हैं जिनके अंदर जो पद हैं वो खाली रह गए हैं और इन सभी पदों पर जो भर्तियों के विज्ञापन है वो जारी होने हैं। इन्हीं पदों को भरे जाने को लेकर छात्रों की तरफ से मांग की जा रही है। अब इन सभी भर्तियों के जो विज्ञापन आने की संभावना है वो आपको चुनाव के बाद ही देखने के लिए मिलेंगे। चुनाव से पहले भर्तियों के विज्ञापन आना अब संभव दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि लोक सेवा आयोग के माध्यम से अभी तक परीक्षा कैलेंडर भी जारी नहीं किया गया है और कहीं ना कहीं जो परीक्षा कैलेंडर तैयार किया जा रहा है वो भी इसी के आधार पर तैयार किया जा रहा है, जिससे कि चुनाव की तारीखें आपस में क्लैश ना हो। लेकिन वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एडेड JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर। एडेड JUNIOR शिक्षक भर्ती के बारे में लगातार अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं और लगातार इस भर्ती को लेकर छात्रों के मन में सवाल है कि भर्ती पूरी होगी भी या फिर ऐसी लटकी रहेगी। परिणाम तो बहुत पहले जारी हो चुका है, लेकिन अभी तक प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ी है। मैंने कई बार अपने वीडियोस के माध्यम से आप सभी को बताया भी था कि एडेड JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर दो समस्याएं देखने के लिए मिलती हैं। शिक्षा निदेशालय के पास अभी कहीं ना कहीं उनहत्तर हज़ार का मामला लटका है, तो UPTET को लेकर पीएनपी फंसी हुई है, क्योंकि सरकार की नाक UPTET बहुत बुरी तरीके से कट गई थी, जिसके चलते यहाँ पे कहीं ना कहीं उनकी तैयारियाँ UPTET कराए जाने को लेकर हैं। आज के समाचार पत्रों में जानकारी देखने के लिए मिलेगी कि UPTET की आंच में झुलसी जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती। अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती के लिए अगर बात की जाए तो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने शुरू तो करा दी, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण देखने के लिए मिला कि यहाँ से कहीं ना कहीं जो शिक्षक भर्ती वो अटक चुकी है। पंद्रह तारीख को इसका परिणाम घोषित कर दिया गया था। इसके तेरह दिन बाद उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET प्रस्तावित थी, लेकिन UPTET पेपर लीक हो जाने के चलते एडेड JUNIOR शिक्षक भर्ती लटक गई। जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती सफल अभ्यर्थी की सूची कहाँ और पीछे रह गई, अगर बात की जाती नीचे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि यहाँ पे कहीं ना कहीं एसटीएफ की तरफ से कहीं ना कहीं जांच शुरू की गई पीएनबी के अंदर और पुराने सचिव को यहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया। इन तमाम चीज़ों के अंदर कहीं ना कहीं एडेड JUNIOR शिक्षक भर्ती फंसती हुई दिखाई दी। अगर बात की जाती जूनियर शिक्षक भर्ती के परिणाम को लेकर कोई पूछ-पूछ देखने के लिए नहीं मिली, उसी को लेकर नीचे देखने के लिए मिलेगा। अनिल भूषण चतुर्वेदी को सचिव बनाकर यहाँ पर नियुक्ति भी कर दी। उसके बाद UPTET तेईस जनवरी को नए सिरे से कराए जाने को लेकर नई तिथियों का ऐलान कर दिया गया। ऐसे में नए सचिव के माध्यम से परीक्षा को लेकर और भी तमाम जो कार्य हैं वो करने, करते हुए दिखाई दिए, क्योंकि यह परीक्षा करने की काफ़ी ज़्यादा चुनौतीपूर्ण हो गई। इसी के चक्कर में जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती भी अटक चुकी है। सरकार चुनावी मोड में आ गई है, जिसके लिए शिक्षक भर्ती परिणाम घोषित करने के बाद प्रक्रिया शुरू नहीं हो सकी है। अब भी कोई बोलने को तैयार नहीं है और अभ्यर्थी परेशान है, इस भर्ती को जल्द पूरा करने की मांग भी कर रहे हैं।
लेकिन सही मायनों में अगर देखा जाए एडेड JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर, तो यहाँ पे दो सबसे बड़ी समस्याएं देखने के लिए मिल रही हैं। एडेड JUNIOR के सामने कहीं ना कहीं UPTET जो कि पीएनपी के सामने चुनौती बना हुआ है, तो वहीं दूसरी तरफ शिक्षा निदेशालय में उनहत्तर हज़ार की छः हज़ार आठ सौ की सूची लटकी हुई है। ना तो 6800 की सूची को लेकर कोई कार्य हुआ है, ना ही JUNIOR AIDED शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया को लेकर। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की अगर बात की जाए, काउंसलिंग का शेड्यूल जारी करने की जो आवाज़ है वो भी उठाई गई है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी 6800 अभ्यर्थी चयन सूची को जारी करने के लिए बेसिक शिक्षा विभाग ने 5 जनवरी को जारी तो कर दी, लेकिन अब तक इन अभ्यर्थी काउंसलिंग शेड्यूल जारी नहीं किया गया है। उसी को लेकर सोमवार को अभ्यर्थी ने मुख्यमंत्री विभाग के उच्च अधिकारियों को पत्र लिखकर इसके बारे में ईमेल के माध्यम से जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र वितरण के लिए मांग की है। इंटरनेट मीडिया पर अलग अलग प्लेटफॉर्म के माध्यम से इस मुद्दे को ट्विटर पर भी अभियान चलाया जा रहा है, जिससे कि इनको यहाँ पर नियुक्तियाँ दी जाएँ। लेकिन कहीं ना कहीं सरकार पूरे तरीके से एडेड JUNIOR और साथ ही 6800 को लेकर पूरे तरीके से फेल हो गई है और अधिकारी इस पर कुछ बोलते हुए दिखाई भी नहीं दे रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर बात की जाए यूपी की एक और नई भर्ती के बारे में, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा यूपी डबल एस सी उत्तर प्रदेश के माध्यम से लगभग 2500 पदों पर सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आज से शुरू कर दिए जाएंगे। उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरी भर्ती तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण है कि 8 जनवरी 2022 के यहाँ पे जो आचार संहिता का घोषणा कर दिया गया था, उससे पहले 6 तारीख को यूपी डबल एस सी की तरफ से यहाँ से एक भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था, जो कि अनुदेशक भर्ती थी, जिसको लेकर जानकारी मैंने आप सभी को दी भी थी। उसी को लेकर जो भी संबंधित अभ्यर्थी हैं जाकर यूपी डबल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा U P double S C dot G O V dot in पर जाकर अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको 2500 पद देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन इस परीक्षा में आवेदन करने के लिए शैक्षिक योग्यता अवश्य देख लें और साथ ही पीईटी क्वालिफाई होना अनिवार्य है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।